हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Rekha"s Family Food में। आज हम बना रहे हैं स्वीट कॉर्न चाट, जिसे हम दो फ्लेवर में बनाएंगे। पहला फ्लेवर तैयार किया है बच्चों के लिए क्लासिक बटर चाट। तो आइए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। हमने दो स्वीट कॉर्न लिए हैं, दाने निकाल लिए हैं। दो कटोरी स्वीट कॉर्न लिए हैं, उबलते हुए पानी में ऐड करेंगे। दो कटोरी कॉर्न में हमने तीन कटोरी पानी लिया है। चार पाँच मिनट में स्वीट कॉर्न बहुत अच्छी तरह से पक जाएंगे। हमने सीजन में आने वाला कच्चा और दूधिया स्वीट कॉर्न लिया है। आप फ्रीजन स्वीट कॉर्न भी ले सकते हैं, मार्केट में आसानी से अवेलेबल है। यहाँ पर हमारे स्वीट कॉर्न अच्छी तरह से पक चुके हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, फूल चुके हैं। इनको हम छलनी में निकाल लेते हैं ताकि एक्स्ट्रा पानी अलग हो जाए। स्वीट कॉर्न हम गरम-गरम ही यूज़ करेंगे। लगभग तीन बड़ी चम्मच स्वीट कॉर्न ले लिए हमने बाउल में। स्वीट कॉर्न गरम लेने हैं। थोड़ा सा ऐड करेंगे बटर। अगर आपके पास बटर नहीं है तो घी ऐड कर लें थोड़ा सा। गरम कॉर्न में बटर बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। क्वांटिटी के हिसाब से क्वार्टर टी स्पून काली मिर्च पाउडर, क्वार्टर टी स्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, थोड़ा सा काला नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच से कम यानी कि क्वार्टर टी स्पून चाट मसाला ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके बच्चे नींबू पसंद करते हो तो दो चार बूंद नींबू की ले लें और अच्छी तरह से मिक्स करें। तैयार है बच्चों के लिए चाट क्लासिक बटर फ्लेवर में। बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अगर आपके पास डिस्पोजल कप है तो उसमें सर्व करें। मॉल वगैरह में जैसे मिलता है ना, बिल्कुल वैसा लुक आ जाएगा। यहाँ पर तैयार है हमारा स्वीट कॉर्न चाट बच्चों के लिए क्लासिक बटर फ्लेवर में। अब हम घर के बड़े लोगों के लिए चाट तैयार करेंगे, एकदम चटपटा और स्पाइसी, जिसे खाकर हमारे घर के सारे बड़े भी खुश हो जाएंगे। तो देख लेते हैं इन्हें बनाने का तरीका। स्वीट कॉर्न हमें गरम-गरम यूज़ करना है। चार पांच बड़ी चम्मच स्वीट कॉर्न लिए हैं। इसमें हमने ऐड किया है आधा चम्मच बटर। आप चाहें तो ऑलिव ऑयल या फिर सरसों का ऑयल भी ले सकते हैं अगर आप खाते हैं तो। स्वीट कॉर्न गरम लेना है ताकि अच्छी तरह से बटर मेल्ट हो जाए। बटर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है स्वीट कॉर्न में। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसके बाद हम डालेंगे नमक थोड़ा सा स्वाद अनुसार, जीरा पाउडर आधा चम्मच, काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक प्याज बारीक कटी हुई, एक टमाटर बारीक कटा हुआ, थोड़ी सी हरी धनिया बारीक कटी हुई, आधा चम्मच चाट मसाला ऐड कर देंगे और थोड़ा सा काला नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे। थोड़ा सा हमने वाइट नमक ऐड किया है और थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे। लगभग एक से डेढ़ चम्मच नींबू का रस ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास ककड़ी अवेलेबल है तो उसको भी ऐड कर लें बारीक कट करके। सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करें। थोड़ा सा अवेलेबल है तो बारीक सेव या आलू भुजिया ऐड कर लें। और जो भी चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं उनको स्किप भी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है टेस्ट में। अगर चाट में हल्का सा मीठापन चाहते हैं तो थोड़ी सी शक्कर ऐड कर लें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। स्वीट कॉर्न चाट तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे स्वीट कॉर्न सलाद भी कह सकते हैं, जो काफ़ी टेस्टी और हेल्दी होती है।
चाट हमारा बनकर तैयार है, चटपटा और मसालेदार।
तो दोस्तों ज़रूर ट्राई करें इस सीज़न में स्वीट कॉर्न से बने दो फ्लेवर के chaat, sweet corn classic butter और चटपटा मसालेदार चाट। इस तरह से दो तरह का चाट बनाकर आप भी अपने घर के बच्चे और अपने घर के बड़ों को चाट बनाकर खिलाएं और ख़ुद भी खाएं। इस चाट को बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस मिनट के अंदर फटाफट बनकर तैयार हो जाती है, जो टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, उम्मीद है आपको भी बहुत पसंद आएगी। इस तरह से काफ़ी सिंपल और हेल्दी चाट खिलाकर अपने परिवार के साथ एंजॉय करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ।
अपना ख्याल रखिए और अच्छी अच्छी रेसिपी बनाकर एंजॉय करिए। मेरे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और bell icon प्रेस कर लीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।